हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज हम neck design बनाएंगे, जिसके लिए ये कुर्ती का कपड़ा है। कुर्ती को मैंने पहले ही कट कर लिया है और ये सलवार का बचा हुआ कपड़ा है जो हम neck design में यूज़ करेंगे। और ये कुर्ती का बचा हुआ कपड़ा है जिसकी पट्टियाँ हम neck design में लगाएंगे। और अब इसको रखते हैं साइड में। और ये जो पट्टी है ये नेक लाइन पर ड्रेस में लगी हुई आई थी, इसको मैंने निकाल दिया है। अब जो हम नेक लाइन पर पेज बनाएंगे उसके बीच में ये पट्टी लगाएंगे और इसकी बॉर्डर पे हम ये लेस अटैच करेंगे। तो अब सबसे पहले मैंने इसमें पेपर पेस्टिंग ले लिया है, जिसको इस तरह से डबल फोल्ड किया है और इसकी चौड़ाई मैंने रखी है पाँच इंच। अब इसकी लंबाई ले लेते हैं। इसकी लंबाई का निशान मैं सोलह इंच पे लगाऊंगी और यहाँ पर नीचे से इसकी चौड़ाई रखनी है तीन इंच। तो यहाँ पर इस तरह से तीन इंच पर निशान लगाकर इसको सीधा कर लेंगे और ऊपर के निशान को भी इस तरह से क्रॉस में एक दूसरे के साथ जोड़ देंगे। अब इसको हम कट कर लेते हैं। कट करने के बाद हम गले की चौड़ाई रखेंगे साढ़े तीन इंच। साढ़े तीन इंच पर इस तरह से निशान लगाकर गले की लंबाई का निशान हम साढ़े छः इंच पे लगाएंगे और इसको गोलाई में इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। ड्रॉ करने के बाद इसको कट कर लेंगे और अब इस तरह से सलवार के बचे हुए कपड़े पर इस तरह से प्रेस से इसको चिपका लेंगे। और ये जो कुर्ती का बचा हुआ कपड़ा है ये अब इसकी चौड़ाई हम एक इंच रखेंगे और एक एक इंच चौड़ी पट्टियाँ यहाँ से कट कर लेंगे। ये इस तरह से पट्टियाँ कट करके इसको फोल्ड करके इस तरह से लगाना है। अब ये मैंने पेपर पेस्टिंग को चिपका लिया है और इसमें बीच में सेंटर का निशान भी बना लिया है। अब हम यहाँ पर निशान बना लेंगे जहाँ से हमें पट्टियाँ लगानी है। तो यहाँ पर मैं एक इंच पर इस तरह से निशान लगा रही हूँ। ये देखिए नीचे जो कपड़ा है आधा इंच वो फोल्डिंग के लिए है। ये एक इंच पर इस तरह से निशान लगाकर यहाँ पर क्रॉस में लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये लाइन ड्रॉ करने के बाद ये स्केल की चौड़ाई है डेढ़ इंच, तो मैं यहाँ पर सारे निशान इस तरह से स्केल की चौड़ाई से ही लगा लूँगी। ये डेढ़ इंच का निशान इसीलिए लगाया है क्योंकि आधे इंच चौड़ी जब पट्टी लगेगी तो बीच में मार्जिन एक इंच हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से सारे निशान को लगाकर हमें इसको रेडी कर लेना है।
ये निशान लगाने के बाद हमें इसकी पट्टी बना लेनी है। तो हमें इसको इस तरह से फोल्ड करके बीच में एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे, बाद में ये सिलाई को हम निकाल देंगे। ये पट्टी रेडी करने के बाद हमें इस तरह से यहाँ पर रखना है और इसको इसमें अटैच कर लेना है। अब एक और पट्टी, ये जो निशान हमने लगाया था उसकी बराबर रखकर दूसरी पट्टी को भी लगा लेंगे। एक और लगा के मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तरह से सारी पट्टी को लगाकर ये पेच को हम रेडी करेंगे। ये मैंने सारी पट्टियाँ लगा ली है। अब ये जो ड्रेस के साथ वर्क वाली पट्टी आई थी इसको हम बीच में अटैच कर देंगे। ये हमने इसको भी अटैच कर लिया है। अब हम ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद इसको यहाँ पर सेंटर में एक कट लगा देंगे। कुर्ती में हमने पहले ही सेंटर का कट लगा लिया है और प्रेस से एक निशान भी बना लिया है। अब ये उल्टे कपड़े पर रख के हमें सीधी साइड इसको पलटाना है। तो यहाँ पर उल्टे कपड़े पर इस तरह से इसको उल्टा ही रखेंगे और इसकी पेपर पेस्टिंग की किनारे पर सिलाई लगा लेंगे और इसको इस तरह से आधे इंच का मार्जिन देते हुए कट कर लेंगे। इसको कट करने के बाद अंदर इस तरह से छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और अब इसको बाहर की तरफ पलटा लेंगे। बाहर की तरफ पलटाने के बाद इसकी किनारी पर एक सिलाई लगाएंगे और यहाँ पर भी एक सिलाई लगाकर इसको अटैच कर लेंगे। अब इसको अटैच करने के बाद एक और आखिरी काम बचा है, जो हमें ये लेस हमने ली थी वो इसको यहाँ पर इसकी किनारी पर हमें लगा देनी है। किनारी से इस तरह से मोड़कर इसको पूरा करेंगे। अब यहाँ पर नेक लाइन पर भी ये लेस हम लगा लेंगे।
और ये हमारा गला बन के रेडी है। ये देखें, ये मैंने कुर्ती को तैयार कर लिया है और स्लीव्स पर भी मैंने इस तरह से डिज़ाइन बना ली है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से ऑन करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।